हेलो नमस्कार, kadians cooking में आपका स्वागत है। आज मैं लेकर के आई हूँ फिर से बहुत ही कमाल के kitchen के tips जो मेरे लिए बहुत यूज़फुल होते हैं। मैं उम्मीद करती हूँ मेरे ये कुछ useful tips आपके भी काम आए। तो बढ़ते हैं सबसे पहले टिप की तरफ। अगर आप ज़बरदस्त टेस्टी वाली सब्ज़ी बनाना चाहते हैं तो अगर आप उसमें कसूरी मेथी डालते हैं तो यहाँ पर एक सिंपल सा तरीका है कसूरी मेथी को रोस्ट करने का, क्योंकि कई बारी एयर टाइट कंटेनर में रखने के बावजूद कसूरी मेथी काफ़ी नरम सी हो जाती है, क्रंची सी नहीं रहती है। तो इसे क्रिस्प करने के लिए आपको जो भी आप सब्ज़ी बना रहे हैं उसी के ऊपर ढक्कन पर आप थोड़ी सी कसूरी मेथी को रख देंगे तो ये तुरंत ही क्रिस्प हो जाती है। फिर आप इसको क्रश करके अपनी सब्जियों में यूज़ कर सकते हैं। तो ये बहुत ही सिंपल सा तरीका है। तो आपको अलग से तवे पर या फिर किसी और बर्तन में इसे रोस्ट करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि जब हम क्रश करके डालते हैं कसूरी मेथी को तो सब्ज़ी का स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। तो बस जिस भी बर्तन में आप खाना बना रहे हैं उसी के लिड पर आप थोड़ी सी कसूरी मेथी को फैला दीजिए और वो लिड गर्म हो जाता है भाप की वजह से, तो उसी पे वो भुन जाएगा, सिक जाएगा। उसके बाद में आप क्रश करके इसे अपने खाने में यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से अलग बर्तन में भूनने की ज़रूरत भी नहीं पड़ेगी और आपका समय भी बचेगा और जो फ्यूल वेस्ट होने वाला है वो भी बच जाएगा। बढ़ते हैं सेकंड टिप की तरफ। बहुत ही टेस्टी वाली साइड डिश है, बहुत ही अच्छी चटपटी मज़ेदार वाली चटनी की रेसिपी आप लोगों के साथ में शेयर कर रही हूँ। और इसे बनाने के लिए हमें लेना है दो टमाटर, हरा धनिया, कुछ लहसुन की कलियाँ, कुछ हरी मिर्चें स्वाद के अनुसार, सादा नमक, काला नमक और ज़ीरा। यहाँ पर आप अगर लहसुन नहीं खाते हैं तो आप अदरक का यूज़ भी कर सकते हैं। तो सबसे पहले मैंने एक चॉपर ले लिया है और इसमें ये सारी ही चीज़ें डाल लेंगे हम। तो टमाटर को मैं रफली चॉप करके डाल रही हूँ, हरी मिर्चें भी इसी तरीके से डाल रही हूँ। अगर आप लहसुन नहीं खाते हैं तो आप अदरक का यूज़ कर सकते हैं। हरा धनिया मैंने ले लिया है, बहुत ही अच्छा टेस्टी, बहुत ही ज़बरदस्त टेस्टी चटनी बनने वाली है। तो आप इसे अपने खाने के साथ में या किसी भी फ्राइड आइटम के साथ में आप इसे यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके कूटनी हो तो आप उसमें भी इसे कूट सकते हैं, लेकिन मिक्सी के जार में इसे स्मूथ पेस्ट नहीं तैयार करना है, तो इसलिए मिक्सी के जार में आपको इसका पेस्ट नहीं बनाना है। कूटनी में या इस तरीके से चॉपर में आपको इसे क्रश कर लेना है। तो ये थोड़ा दरदरा रहता है और इसका जो टेस्ट आता है वह बहुत ज़बरदस्त आता है। इसे आप रोटी पराठे के साथ में या अपने सैंडविचेस में भी डाल करके एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही स्वादिष्ट चटनी तैयार हो जाती है मिनटों में और इसे अलग से तड़का लगाने की भी ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। चलिए बढ़ते हैं थर्ड टिप की तरफ। अगर आपके पास भी लकड़ी के स्पैचुलाज रखे हैं या चॉपिंग बोर्ड रखा है तो यहाँ पर एक ज़बरदस्त ट्रिक है जिससे आप अपने लकड़ी के चीज़ों में एक नेचुरल शाइन लेकर के आ सकते हैं। इस लकड़ी को आप बचा सकते हैं फंगस वगैरह से। तो ये आप देख सकते हैं कितने ये डल लग रहे हैं, लेकिन चलिए आज एक सिंपल सा तरीका आप लोगों के साथ में शेयर करती हूँ। तो हफ्ते में या दस दिन में एक बार अगर आप ये ट्रिक आजमाते हैं तो आपके लकड़ी के जो स्पैचुलाज हैं या फिर कोई लकड़ी का ऐसा कोई डेकोरेटिव पीस भी अगर आपके पास रखा है तो आप ये वाला ट्रिक आजमा सकते हैं। यहाँ पर आप किसी भी कॉटन क्लॉथ का या फिर किचन टाल का यूज़ कर सकते हैं। इसमें आपको कोई भी कुकिंग ऑयल ले लेना है, थोड़ा सा कुकिंग ऑयल डिप करके फिर आप लकड़ी के स्पैचुलास पे इस तरीके से रब कर देंगे तो इसमें फंगस भी नहीं लगता है। तो ये आप नीचे की साइड में देख सकते हैं, थोड़ा बहुत ये कालापन होकर के मॉइस्चर की वजह से इसमें फंगस लगना शुरू हो जाता है। तो ये अभी आप देख सकते हैं, थोड़ा सा ऑयल अगर आप अप्लाई कर देते हैं तो एक तो इसकी शाइन बहुत अच्छी आती है, फंगस वगैरह नहीं लगता है आपके बर्तनों में। और अगर लकड़ी क्रैक होनी शुरू हो गई है तो वो भी, उससे भी आप बच सकते हैं। तो ऑयल लगाने से क्रैक भी नहीं होता है लकड़ी में और ये मॉइस्चर वगैरह नहीं पकड़ता है। इसकी जो आउटर लेयर होती है वो बहुत ही अच्छे से शाइन करने लग जाती है। एक नेचुरल इसमें ब्यूटी आप देख सकते हैं। तो मैं इसी तरीके से अपने चॉपिंग बोर्ड को भी ऑयल से अप्लाई करके इसे छोड़ दूँगी। तो ये मैं रात में कर रही हूँ, ओवरनाइट इसी तरीके से छोड़ दूँगी। तो आप सुबह के टाइम पे मैं आपको दिखाऊँगी कितनी ज़बरदस्त इनमें शाइन आई है और हम इसे फंगस वगैरह से भी बचा सकते हैं, क्योंकि ये सारी चीज़ें गीली रहती हैं और गीले होने की वजह से इनमें फिर मॉइस्चर और फंगस पकड़ना शुरू हो जाता है। तो इसीलिए मैं हमेशा अपने जो कुकिंग में यूज़ होने वाले लकड़ी के स्पैचुला या चॉपिंग बोर्ड हैं, इनको ऑयल लगा करके अप्लाई करके छोड़ देती हूँ और हफ़्ते और दस दिन में आप ये प्रोसेस करेंगे तो आपके लकड़ी के जो भी बर्तन हैं उन पे कभी भी कालापन नहीं आएगा, एकदम शाइन ज़बरदस्त रहेगी और साथ ही साथ ये आपके खाने में कोई भी गंदगी भी मिक्स नहीं होने वाली है, क्योंकि इनमें अगर फंगस लग जाता है तो यही चीज़ें आप अपने खाने में मिक्स होने का बहुत ही ख़तरा होता है। तो ये इस तरीके से एकदम क्लीन भी रहते हैं और इनकी जो नेचुरल शाइन है वो आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त है। तो ये मैंने रात में लगा दिया है और सुबह तक हम इसे ऐसे ही छोड़ देंगे एक साइड में। तो ये जितना अगर एक्स्ट्रा ऑयल भी इस पर लग गया है तो वो सारा एब्जॉर्ब कर लेगा, क्योंकि ऑयल इसमें पेनिट्रेट हो जाएगा और इसमें आप शाइन देख पाएंगे। तो ये अभी रात में मैंने छोड़ दिया, सुबह के टाइम पे अब मैं आपको दिखा रही हूँ ये कितनी ज़बरदस्त लग रहे हैं। पहले ये कितने डल थे और अब इनमें आप ब्यूटी देख सकते हैं। तो इस तरीके से आप भी इस ट्रिक को आजमा सकते हैं। बढ़ते हैं फोर्थ टिप की तरफ। अगर आपके पास भी दूध के बर्तन में इस तरीके से मलाई लगी रहती है तो यहाँ पर एक सिंपल सा तरीका है, इस मलाई को वेस्ट होने से आप बचा सकते हैं। तो इसमें आप अपने आटे को डाल करके गूँथ सकते हैं, आटा तैयार कर सकते हैं और जो भी इसमें मलाई जो नीचे लगी रह जाती है, साइड्स में लगी रह जाती है, वो कुछ भी वेस्ट नहीं होगा। और इससे एक और फ़ायदा है, रोटी का जो स्वाद आता है वो भी बहुत ही अच्छा आता है। तो कोई चीज़ वेस्ट नहीं होगी और साथ ही साथ ये जो बर्तन है वो भी एकदम साफ़ हो जाएगा, तो इसे मांजने में भी जो मेहनत लगने वाली है वो भी कम हो जाएगी। तो फ्रेंड्स, सिंपल से Tricks हैं, आप आजमाइएगा ज़रूर। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी या यूज़फुल लग रही है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आप अपने लाइक के ज़रिए मुझे मोटिवेट करते हैं। तो ये आप देख सकते हैं बर्तन भी एकदम साफ़ हो गया और रोटियां भी बहुत ही सॉफ्ट बनेंगी।
अब बढ़ते हैं फिफ्थ टिप की तरफ। जो दूध के बर्तन अभी मैंने यूज़ करने का तरीका बताया कि आप इसे अपने आटे के लिए गूँथ सकते हैं, यहाँ मैं एक और तरीका शेयर करने वाली हूँ। मैं मफ़िन तैयार करने वाली हूँ इसी बर्तन में। तो झटपट से आपको मफ़िन की रेसिपी मैं शेयर कर देती हूँ। यहाँ पर मैं बना रही हूँ कैरेट की मफ़िन, यानी गाजर की मफ़िन। एक मैंने गाजर छील करके कद्दूकस कर ली है और इसको हम एक बार साइड में रख देते हैं। और बैटर तैयार करने से पहले हमें चीनी ले लेनी है। तो मैं डेढ़ कप मैदा लूँगी, उसके लिए आधा कप चीनी का मैं यूज़ कर रही हूँ। चीनी को मैंने पीस लिया है, तो ये तीन चौथाई कप चीनी तैयार हो जाएगी पीसने के बाद में। तो अब उसी दूध के बर्तन में मैंने एक छलनी रख दी है और डेढ़ कप मैंने इसमें मैदा अभी डाल दिया है। मैदा की जगह पे हम गेहूं के आटे का भी यूज़ कर सकते हैं। अब मैं ले रही हूँ एक छोटी चम्मच बेकिंग पाउडर, आधी छोटी चम्मच बेकिंग सोडा और दो चुटकी जितना नमक। नमक ज़रूर से डाल दीजिएगा। और जो चीनी पीस ली थी हमने वो भी हम सारी इसमें डाल देंगे और फिर इन्हें हम छान लेंगे। छानने से इनमें जो भी गुठलियाँ वगैरह रह जाती हैं वो सारी निकल जाती हैं अच्छे से छन के। और ये देखिए, अगर थोड़ा बहुत ऊपर गुठलियाँ रह जाए तो उसे हम फेंक देंगे। इस तरीके से आपका जो बैटर तैयार होगा वो एकदम स्मूथ तैयार होगा और आपका जो केक तैयार होगा या मफ़िन जो हम बनाने वाले हैं वो भी बहुत ही सॉफ्ट और ज़बरदस्त बनेंगी। तो ये सारी चीज़ें एक बारी हम मिक्स कर लेते हैं। ड्राई चीज़ों को मैं मिक्स कर रही हूँ और ये जो दूध का बर्तन था इसमें मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। तो यकीन मानिए मिल्क पाउडर ऐड करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, खोए जैसा टेस्ट आएगा आपकी मफ़िन्स में। और अब मैं ले रही हूँ एक कप जितना दूध, लेकिन थ्री फोर्थ कप ही दूध यूज़ होने वाला है। थोड़ा थोड़ा बैचेस में डालना है और वन फोर्थ कप जितना मैं इसमें ऑयल डालूँगी, रिफाइंड ऑयल। कोई भी स्ट्रॉन्ग फ्लेवर का ऑयल हमें इसमें यूज़ नहीं करना है। तो बस थोड़ा थोड़ा दूध डाल करके अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे ताकि कोई लम्स वगैरह ना हो। तो तुरंत एक ही बार में सारा दूध आपको नहीं डालना है और तीन चौथाई कप जितना ही दूध का यूज़ होगा। तो आप जो भी कप या कटोरी ले रहे हैं उसी से ही सारी चीज़ों को आप मेज़र करेंगे तो आपका जो मफ़िन है या फिर जो केक आप बना रहे हैं वो एकदम परफेक्ट बनेगा। अब मैंने इसमें ऑयल डाल दिया है और ये रिफाइंड ऑयल है, रिफाइंड ऑयल का ही यूज़ करना है। एक चौथाई कप, डेढ़ कप मैदा के लिए एक चौथाई कप ऑयल आप इसमें डाल सकते हैं या फिर आप बटर का भी यूज़ कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लिया। अभी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट रिबन कंसिस्टेंसी इसकी तैयार हो चुकी है और दूध तीन चौथाई कप जितना ही इसमें यूज़ हुआ है तो वो मैंने बाकी का साइड में रख दिया है। बस अब इसमें हम डाल देंगे कोई भी एसेंस आप इसमें डाल सकते हैं। मैंने वनीला एसेंस डाल दिया है और जो कैरेट, जो गाजर हमने कद्दूकस करके रखी थी वो भी इसमें मैंने अभी डाल दी है। कुछ गाजर के जो ग्रेट किए हुए हैं ये मैं ऊपर से थोड़े से गार्निश करने के लिए यूज़ करूँगी। तो ये बैटर एकदम रेडी। अब मैं इसमें मफ़िन मोल्ड में थोड़ा सा ऑयल लगा करके इनको ग्रीस कर लेंगे।
यहाँ पर आप पेपर मोल्ड का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन ये नॉन स्टिक है तो इसमें सिंपल ऑयल डालने से भी अच्छे से ये डिमोल्ड हो जाएगा। तो ये बैटर अब मैं इसमें डाल दूँगी। तो ये अभी आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट रिबन कंसिस्टेंसी वाला बैटर हमारा तैयार हो गया है। तो इसमें अभी थोड़े से बबल्स हैं तो इसीलिए हमें टैप करना बहुत ज़रूरी है। तो ये अभी आप देख सकते हैं तीन से चार बारी टैप करने से ये जो भी बबल्स हैं वो सारे ऊपर आ जाते हैं और फिर केक हमारा एकदम परफेक्ट बनेगा। तो कद्दूकस करी हुई थोड़ी सी जो गाजर मैंने बचा ली थी वो ऊपर से मैंने डाल दी है। तो इससे हमारी जो मफ़िन तैयार होंगी वो देखने में भी काफ़ी सुंदर लगेंगी और हेल्दी तो ये ज़रूर से बन जाएँगी। तो मैंने अपने माइक्रोवेव को प्रीहीट कर लिया था 180 डिग्री पे। तो अभी लो रैक पे मैं इसे 25 मिनट के लिए सेट कर दूँगी 180 डिग्री पर। और 25 मिनट के बाद में आप देखेंगे बहुत ज़बरदस्त हमारी मफ़िन्स तैयार हो जाएँगी। तो अभी लगभग 15 मिनट हो चुकी हैं और अभी चार मिनट अभी और बाकी हैं। आप देख सकते हैं कितने मस्त फूले फूले से हमारे मफ़िन्स तैयार हो रहे हैं। और ये देखिए 25 मिनट के बाद में हमारी मफ़िन्स अच्छे से ब्राउन भी हो गई हैं, बहुत ही अच्छा कलर भी आया है और कितनी अच्छे से ये राइज़ हुई हैं। चाकू से हम अगर सेंटर में ऐसे प्रिक करेंगे तो बिल्कुल भी बैटर नहीं लग रहा है। तो बस अब एजेस को हम चाकू की मदद से लूज़ कर लेंगे और फिर ये बहुत ही इजीली डिमोल्ड हो जाएगा। तो ये भी आप देख सकते हैं हमारी मफ़िन्स एकदम तैयार हो चुकी हैं। तो ये भी आप देख सकते हैं कितना ज़बरदस्त कलर आया है और बहुत ही जालीदार, बहुत ही सॉफ्ट, एकदम मॉइस्ट हमारी मफ़िन्स तैयार हो चुकी हैं। इसे आप अपने ब्रेकफास्ट में या फिर इवनिंग स्नैक में बच्चों को, बड़ों को, सभी को दे सकते हैं आप। बहुत ही टेस्टी वाली एकदम परफेक्ट हमारी मफ़िन्स तैयार हो चुकी हैं, बहुत ही सॉफ्ट बनी है। तो इस तरीके से आप इनको बना करके दो से चार दिन तक रख सकते हैं। आप रूम टेम्परेचर पे अगर आप फ्रिज में रखेंगे तो ये लॉन्ग टाइम तक फ्रेश रहेंगी। तो उम्मीद करती हूँ आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा आज की वीडियो में आपको सबसे अच्छी और बेस्ट वाली टिप कौन सी लगी। और इस यूज़फुल वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि ये कुछ टिप्स उनके भी काम आ सके, उनका भी किचन का काम आसान और बेहतर बन सके। वीडियो यूज़फुल लगी है तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। लाल रंग में सब्सक्राइब का बटन है, इसे दबाइए, घंटी को दबाइए और फिर ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आगे की आने वाली सभी वीडियोस की अपडेट्स आपके फ़ोन पे सबसे पहले पहुंचे। Thank you for watching, stay connected.